एपिसोड नंबर 106 की स्टार्टिंग होती है। फिर किंग कहता है, उस कार्ड से इतने लंबे समय बाद पैसे निकाले गए। क्या ऐसा हो सकता है कि कोई इमरजेंसी आ गई हो और उन पैसों का उसने इस्तेमाल किया हो? फिर वो व्यक्ति कहते हैं, हम जीपीयू पर पूरी नज़र रख रहे हैं, लेकिन हमने मिस जेफ्यू के घर की तलाशी नहीं ली तो क्या हमें वहाँ जाना चाहिए? फिर तभी रुइंकिंग चौंकते हुए कहते हैं, एक मिनट रुको, वो पर्सन जो कि पेंटिंग बेचते हैं, वो दो बॉस, क्या ऐसा हो सकता है कि वो दोनों जेफ्यू के दोस्त हो? और फिर रुइंकिंग उस स्टोर पर पहुँचता है, पर स्टोर बंद होता है। तभी वहाँ एक व्यक्ति आते हुए कहता है, क्या हुआ सर, क्या आप कुछ खरीदना चाहते हैं? अभी ये स्टोर बंद है क्योंकि कुछ दिन पहले ही स्टोर मालिक का कार एक्सीडेंट हो गया था और अभी उनका हॉस्पिटल में इलाज जारी है। उस व्यक्ति की बात सुनते ही रुइंकिंग चौंकते हुए कहता है, क्या कार एक्सीडेंट, तो क्या इसीलिए जेफ्यू ने पैसे निकाले थे? और फिर सीन शिफ्ट होकर जेफ्यू हमें हॉस्पिटल में दिखाई जाती है। तभी उसका फोन रिंग होने लगता है और कॉल उठाती है वो। टीचर, अब मैं क्या करूं, मैंने उसे गुस्सा दिला दिया। जेफ्यू कहती है, मैं अभी इस वक्त हॉस्पिटल में हूँ और ये सही समय नहीं है इन बातों का। हीरू कहती है, तो फिर ठीक है टीचर, मैं अभी वहाँ पर आती हूँ। और ये कहकर वो कॉल कट कर देती है। और फिर वो लड़की कहती है, जेफ्यू किसका कॉल था? फिर जेफ्यू कहती है, वो मेरे स्टूडेंट का कॉल था, चिंता ना करे। फिर वो मन में कहने लगती है, आखिरकार मुझे अचानक इतना बुरा क्यों लग रहा है? और फिर सीन शिफ्ट होकर में हॉस्पिटल का पार्किंग लॉट दिखाया जाता है। हाँ हुईरू रुइंकिंग को वहाँ देख उससे कहती है, मिस्टर रुइंकिंग आप यहाँ, क्या आप अपने यहाँ किसी दोस्त से मिलने आए हैं? रुइंकिंग कहते, तुम यहाँ क्या कर रही हो? अब हुईरू कहती है, दरअसल मैं यहाँ अपनी टीचर से मिलने के लिए आई हूँ और मैं इस हॉस्पिटल से परिचित हूँ, चलिए मैं आपको अंदर ले चलती हूँ। फिर वो दोनों हॉस्पिटल के अंदर एंटर होते हैं और वहीं रुइंकिंग मन में कह रहा होता है, क्या जेफ्यू यहाँ पर होंगी? फिर तभी हुईरू की नजर जेफ्यू पे पड़ती है और कहती है, टीचर आखिरकार आप मुझे मिल ही गई। आवाज सुन जेफ्यू उस साइड देखने लगती है और फिर हुईरू आगे कहती है, टीचर ये मिस्टर रुइंकिंग है, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था। मिस्टर रुइंकिंग ये है मेरी टीचर मिस जेफ्यू। और फिर रुइंकिंग थोड़ा गुस्से में कहता है, तुम तुमने क्या सोचा था कि मैं तुम्हें ढूंढ नहीं पाऊंगा और तुमने अपना नाम भी नहीं बदला? तब जेफ्यू कहती है, मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि आप क्या कह रहे हैं, मुझे लगता है कि आपने मुझे कोई गलत पर्सन समझ लिया है और अब चलिए मैं जा रही हूँ। तभी रुइंकिंग उसका हाथ पकड़ते हुए कहता है, अब तुम कहाँ जाने की कोशिश कर रही हो? फिर जेफ्यू कहती है, मिस्टर आप मुझे गलत पर्सन समझ रहे हो। तब रुइंकिंग कहता है, नहीं मैं गलत नहीं समझ रहा, तुम ही हो वो। फिर जेफ्यू कहती है, ओ क्या सच में, तो मैं कौन हूँ? फिर रुइंकिंग कहता है, तुम मेरी वाइफ हो। फिर जेफ्यू कहती है, तुम्हारी वाइफ का नाम तो लियान था ना, और वो पहले ही मर चुकी है और तुम मुझे गलत पर्सन समझ रहे हो और अब तुम मुझे जाने दो। और गाइस इसी के साथ ये एपिसोड यहाँ एंड होता है। पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।